Hello everyone, this is Arihant and welcome to the market analysis report. Nifty bank nifty की अगर हम बात करें, लोअर लेवल से एक अच्छी रिकवरी आज अगेन देखने को मिली। कल का जो सेशन था वहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिली थी एंड डीप रेड क्लोजिंग वहाँ पे हुई थी। बट आज जो मार्केट में गैप अप ओपनिंग हुई, मार्केट ने उसको रिस्पेक्ट किया। जो गैप अप ओपनिंग हुई, ये वाला लेवल अगर आप nifty की बात करें तो यहाँ पे गैप अप ओपनिंग 17,044 पे ओपनिंग हुई यहाँ पे, जबकि प्रीवियस डे की बात करें तो क्लोजिंग वाज 16,912। तो ये जो गैप अप ओपनिंग हुई इसको मार्केट ने रिस्पेक्ट किया एंड पूरे दिन यहाँ पे सस्टेन किया मार्केट वहाँ से 17,251, जो nifty इंडेक्स है वो 17,251 तक गया। एक telegram channel में मैंने मैसेज भी पोस्ट किया था कि 17,250 बीइंग द क्रूशियल लेवल, वो क्रॉस करना पड़ेगा, उसके ऊपर सस्टेन करना पड़ेगा फॉर फर्दर अपसाइड। तो यहाँ पे क्या है, 250 एक रेजिस्टेंस लेवल था, उसको क्रॉस नहीं किया, वहाँ तक टच किया एंड थोड़ी सेलिंग प्रेशर आ गई, विच इज नॉर्मल। क्रॉस करता है तो 17,400 लेवल तक हमें देखने को मिल सकता है। 400 बीइंग द रेजिस्टेंस जहाँ से बार बार रिजेक्ट हो रहा है, एक बार वो क्रॉस होता है तो और फर्दर अप मूव हमें देखने को मिल सकती है। क्या होता है जब सेलिंग प्रेशर, ये देखो आप दो दिन से एक हैवी सेलिंग प्रेशर यहाँ पे था मार्केट में। इस हैवी सेलिंग प्रेशर के बाद बियर्स क्या कर रहे थे, मार्केट को पुल कर रहे थे नीचे की तरफ। एकदम से अगर गैप अप ओपनिंग होती है ना तो वो बियर्स के लिए नेगेटिव होता है, बुल्स ने एंट्री मारी है। तो हो सकता है आज जो ये सस्टेन किया है मार्केट गैप अप ओपनिंग के बाद में, वो शॉर्ट टर्म के लिए या कुछ दिनों के लिए ये एक सपोर्ट बना रहे। ये सपोर्ट को ब्रेक होता है तो फर्दर सेलिंग प्रेशर यहाँ आ सकती है। कहाँ तक, नेक्स्ट सपोर्ट कौन सा था, ये इनडिसाइसिवनेस जहाँ पे हमें देखने को मिली थी वो दिन, जो कि मैंने हमने कल की वीडियो में एक अच्छे से डिस्कस भी किया था। उसके बाद चलते हैं banknifty की तरफ। Bank Nifty again the same thing, ये जोन हमने मार्क किया था, nifty bank nifty दोनों में जोन के आसपास से वापस बाइंग प्रेशर। देखो सेलिंग प्रेशर बनी हुई है, लेकिन हमने ये जोन मार्क कर रखा है कि यहाँ के आसपास से बाइंग प्रेशर आ सकता है, ये ब्रेक होगा तो फर्दर सेलिंग प्रेशर हो सकता है, otherwise this is the buy area. और हुआ क्या, देखो इस दिन तक सिक्स्थ ऑफ दिसंबर, कल वाले दिन तक लास्ट डे एंड तक सेलिंग प्रेशर बना हुआ था। रिटेलर्स क्या सोचेंगे, सेल सेल। और कल मैंने एक मैसेज और पोस्ट किया था, जब सब सेल साइड में हो तो बी कॉशियस, वहां पे आप फ्रेश सेल मत करो, क्योंकि क्या होता है ना, जो बड़े प्लेयर्स होते हैं और जो रिटेलर्स होते हैं वो दोनों अपोजिट सोचते हैं। अब कल क्या था, सब लोग पेन में थे, और इवन आप nifty, सॉरी इवन आप मीडिया चैनल्स भी देखोगे सब जगह सेल सेल था कि 16,500, 600 यहाँ तक पॉसिबल वहाँ पर।
तो जब सब जगह सेल हो एंड मार्केट डिमांड एरिया के आसपास आ गया तो हो सकता है कि फ्रेश सेलिंग वहाँ नहीं देखने को मिले। ऐसा कुछ गोल्डन रूल नहीं है, this is just human psychology जो हम मार्केट में इंप्लीमेंट करते हैं तो हमें ये चीज़ पता लग जाती है। एंड आज देखो क्या हुआ, जिसने कल शॉर्ट सेल किया होता आज गैप अप ओपनिंग, उसे चांस ही नहीं मिला, इवन उसकी कॉस्ट भी नहीं आई जिसने यहाँ पे सेल किया। गैप अप ओपनिंग हुई, मार्केट ने रिस्पेक्ट किया एंड आज क्लोजिंग बहुत पॉजिटिव हुई है banknifty की। अगर ये banknifty इस चीज़ को रिस्पेक्ट करता है, देखो अभी ओवरऑल एक रेजिस्टेंस के आसपास है, बट अगर इसको क्रॉस करके रिस्पेक्ट करता है तो यहाँ से एक अच्छी खासी रैली आने वाले दिनों में हमें banknifty में देखने को मिल सकती है, एक बेस बना रहा है। अदरवाइज क्या होगा, जो ये लेवल है अभी thirty six thousand, let me check, thirty six thousand six hundred to seven hundred का, इसी के आसपास से वापस से हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। कहाँ तक का? सेम यही लेवल 35,500 से 35,800 इस लेवल तक, मतलब कि जब तक ये लेवल ये दोनों ब्रेक नहीं करते इस रेंज में घूम सकता है। तो अभी ये वाला लेवल 36,700 800 इसको क्रॉस करके क्लोजिंग होना, स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग होना और यू कैन से 37,000 के ऊपर क्लोजिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार क्लोजिंग होती है तो डोर ओपन है, फिर हमें यहाँ पे 39,000 40,000 लेवल भी इजीली देखने को मिल सकता है। ओवरऑल पहले भी मैंने बताया कि मैं इस मार्केट को बाय ऑन डिप अपॉर्चुनिटी मानता हूँ, जब तक कि देखो जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होते बाय ऑन डिप अपॉर्चुनिटी है, ब्रेक होता है तो व्यू चेंज भी हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है मैं अभी बाय ऑन डिप बोल रहा हूँ तो कल को मार्केट ब्रेक होगा तब भी सेम व्यू रहेगा, नहीं, यहाँ पे हम लॉस बुक कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, फिर वापस मार्केट नीचे आएगा तो अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करेंगे। बिकॉज अभी ओवरऑल रिस्पेक्ट कर रहा है मार्केट सपोर्ट एरिया में, स्टॉक स्पेसिफिक पैनिक आपको देखने को मिलेगा, बट ओवरऑल इंडेक्स कहीं ना कहीं देखो क्या होता है, एक स्टॉक गिरता है बहुत ज़्यादा, एक स्टॉक ऊपर हो जाता है, तो इंडेक्स मेंटेन हो जाता है वहाँ पे। लेकिन अगर आपके पास में वो स्टॉक है जो बहुत ज़्यादा गिर रहा है तो आपका पोर्टफोलियो डाउन आ जाएगा, आपको लगेगा कि मार्केट गिर रहा है, बट मार्केट मेंटेन कर रहा है, कोई और शेयर कंट्रीब्यूट कर रहा है बाय साइड में एंड कोई और शेयर जो है वो फॉल हो रहा है। तो इंडेक्स अगर देखोगे तो ओवरऑल लास्ट कुछ दिनों में देखोगे एक रेंज में चल रहा है। अब यहाँ पे ये जो रेंज आप देख रहे हो इसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है, वो इसी वजह से। तो जब तक ये ब्रेक नहीं होती है फ्रेश डाउन साइड हम नहीं देखते हैं। अपसाइड ब्रेकआउट भी यहाँ पे अगर आता है तो ऊपर आ सकता है, अदरवाइज इस रेंज में जो है मार्केट मूव कर सकता है। चलते हैं हम एक रिलायंस शेयर की तरफ। रिलायंस का अगर हम चार्ट देखें तो अगेन एक सपोर्ट एरिया के आसपास है। रिलायंस का अगर हम चार्ट देखें तो 2300 के आसपास, 23, 2350 लास्ट टाइम भी मैंने आपको शेयर किया था जहां से मूव देखने को मिली, उसी एरिया के आसपास रिस्पेक्ट कर रहा है, ठीक है। मेजर अगर इसका मैं सपोर्ट बताऊं तो वो है नियर अराउंड 2250 टू 2200। दैट मीन्स कि एक छोटे-छोटे टाइम, छोटे-छोटे गैप, गैप में 3-4 सपोर्ट है। तो अगर मैं पूरा एरिया ले लेता हूं तो 2200 से 2350, ये 150 पॉइंट जो है ये पूरा एक अच्छा डिमांड जोन है इसका। इस लेवल के आसपास जो है ना ये बाय ऑन डिप अपॉर्चुनिटी देता है। इसके नीचे ब्रेक होता है तो एक बड़ी सेलिंग प्रेशर आएगी, बट आई डोंट सी जब तक कि कुछ बड़ा नहीं होता है। मान लो ये जो कोरोना का पैनिक है, ये मे बी अब पैनिक ही रह जाए, कुछ टाइम में यहीं पे मार्केट थोड़ा वॉलेटाइल होके रिकवर हो सकता है, बिकॉज ऑलरेडी ये कहीं हद तक डिस्काउंटेड है। हाँ, एक बहुत ज़्यादा कुछ वर्स्ट होता है, सिचुएशन वर्स्ट होती है तो बात अलग है, अदरवाइज I don't see कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे सेलिंग प्रेशर मार्केट में देखने को मिलेगी। तो दिस इज बाय लेवल, धीरे धीरे मार्केट रिकवर होता है तो यहीं कहीं से ये रिकवर हो जाएगा। अगेन द सेम थिंग कि छोटे छोटे स्टॉप लॉस पुट करोगे, हो सकता है आपके वो हिट हो जाए। तो personally I will recommend you कि आप क्या करो, इन डिप्स में अपॉर्चुनिटी में थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में 100% पार्क मत करो, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ऐड कर सकते हो stocks को। एंड disclaimer कि I am not your SEBI registered analyst, आप जो भी बाइंग करते हो please consult with your financial adviser. आप अपनी एनालिसिस करके उसी के बाद में कुछ इन्वेस्ट करिए। एच डी एफ सी बैंक की तरफ अगर चलें, देखो banknifty एक सपोर्ट पे, एच डी एफ सी बैंक की अगर हम बात करें तो एक कंजेशन जोन है यहाँ पे 1530। अगर आपको याद हो तो पहले हमने देखा था कि 1530 सपोर्ट था, ठीक है, 1530 हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे, सपोर्ट है, इसके आसपास बाइंग करनी चाहिए, लेकिन वो ब्रेक हो गया, मार्केट नीचे आया, then 1480 was a good support. अब देखो 1480 के आसपास आया था और मैंने बोला था 1480 के आसपास ऐड करना है आपको, सपोर्ट एरिया है, लेकिन देखो इसने यहाँ पे सपोर्ट ब्रेक भी किया था। This is why it is very important that you have to wait for sustainability, ठीक है। यहाँ पे मार्केट सस्टेन देखो कितना हुआ, सस्टेन नहीं हुआ, आया तो ये नीचे तक 1460 तक, बट 80 से नीचे सस्टेन नहीं हो पाया। दैट मीन्स कि जैसे यहाँ पे आया बाइंग प्रेशर हमें देखने को मिला है, इनडिसाइसिवनेस वहां से कवर हुआ। अब ये 1530 1540 के आसपास थोड़ा रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, क्रॉस करता है, ऊपर जा सकता है। nifty का, banknifty का भी सेम ऐसा ही चार्ट है कि हाई साइड में एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो मतलब ये अगर ब्रेकआउट आते हैं ना तो banknifty को क्या मिलेगा, एक सहारा मिलेगा, हेल्प मिल जाएगी। अगर ये ब्रेकआउट आता है banknifty को ऊपर की साइड में पुश करेगा। और बैंकिंग शेयर भी अगर आप देखोगे, काफ़ी सारे बैंकिंग शेयर ब्रेकआउट के पास है, एक रेंज में चल रहे हैं। अगर रेंज में चलेगा, banknifty रेंज में चलेगा, ब्रेकआउट आता है तो वो हेल्प कर सकते हैं banknifty को लीड करने के लिए। देख लेते हैं मार्केट कंट्रीब्यूटर nifty 50 में आज सबसे ज़्यादा हिंदाल्को अच्छा खासा कंट्रीब्यूट किया, लोअर लेवल से एक अच्छी रिकवरी आई, स्टील सेक्टर में अच्छा एक बाउंस देखने को मिला। टाटा स्टील की अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी लोअर लेवल पे एक अच्छी खासी अपसाइड देखने को मिली। दोनों ही शेयर में लोअर लेवल से एक स्मॉल शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट देखने को मिला। अब 1113 टाटा स्टील सस्टेन करता है तो आने वाले दिनों में 1172 1200 का लेवल भी देखने को मिलता है एंड सो ऑन। अगर यहाँ से वापस नीचे आता है तो हमें 1070 का लेवल भी वापस देखने को मिल सकता है। जो ये वाला लो था इसको हम सपोर्ट मान के चलेंगे। सेम हिंदाल्को का चार्ट भी काइंड ऑफ सिमिलर है, यहाँ के आसपास से ब्रेकआउट आया है। कल गैप अप ओपनिंग होती है, जो ओपनिंग होती है ये लेवल रिस्पेक्ट करता है क्या, इस लेवल से ऊपर ऊपर रहता है तो बुलिश हमें देखने को मिल सकता है। रेजिस्टेंस इसका होगा 460 के आसपास, जहां से ब्रेकडाउन आया था, उसके ऊपर फर्दर जाके सस्टेन करेगा तो यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। Axis bank again the same thing, जैसा मैंने बताया banknifty की क्लोजिंग अच्छी खासी हुई है। एच डी एफ सी बैंक भी रेजिस्टेंस के आसपास से ब्रेकआउट देता है तो हेल्प मिल जाएगी, बट आप एक्सिस बैंक का अगर चार्ट देखोगे तो इसका चार्ट भी एक बॉटम आउट लग रहा है कि हो चुका है and Axis bank bottom out pattern बना के यहाँ पे रिवर्स करने की कोशिश कर रहा है। 690 के ऊपर सस्टेन करता है तो वापस से हमें 720, 750, 800 तक के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। All this views are positional basis. यहाँ पे एक दिन दो दिन का व्यू नहीं है, ओवरऑल मार्केट का व्यू है। हो सकता है कुछ वीक्स लग जाए, हो सकता है मंथ लग जाए, जब तक कि ये सपोर्ट ब्रेक नहीं होता है ये व्यू यहाँ पे कंटिन्यू रहेगा। दिस इज द सपोर्ट. यहाँ पे बॉटमिंग आउट पैटर्न काफ़ी सारे शेयर में बन रहे हैं। अब आप देखोगे आईसीआईसीआई बैंक, मतलब लगातार बैंकिंग शेयर्स हम देखें तो अच्छा चार्ट, ये भी सपोर्ट के आसपास से आज एक बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल देखने को मिली, ठीक है, यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला, लेवल सस्टेन करता है। अब वो क्या रहा है आजकल मार्केट एक दिन ऊपर जा रहा है लेकिन उसके बाद में वापस सेलिंग प्रेशर आ जा रहा है, तो एक दो दिन अभी और वेट करना है कि मार्केट इन चीज़ों को रिस्पेक्ट करता है क्या। अदरवाइज कल अगर सेलिंग प्रेशर आता है तो ये वाली जो मूव थी ये बेकार हो जाएगी, इसका कोई यूज़ नहीं होगा, यूजलेस हो जाएगी। रिस्पेक्ट करके इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो हम मानेंगे हाँ बाइंग प्रेशर आ रहा है, मार्केट रिकवर होने को रेडी है। टाटा मोटर की अगर हम बात करें, ऑलरेडी मैंने बोला है इसको 450-60 के आसपास की ऐड कर सकते हो, अच्छा खासा अपसाइड वापस सपोर्ट के ऊपर आ चुका है। आने वाले दिनों में ऑटो सेक्टर में थोड़ा पुश आता है तो 500, 530 का लेवल हमें यहाँ पे भी देखने को मिल सकता है। और बहुत सारे शेयर्स हैं जो कि बॉटमिंग आउट कर रहे हैं, जो कि मैंने कल भी आपको वीडियो में बताया, बट सारे शेयर अभी हम यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे, स्टॉक स्पेसिफिक चल रहे हैं। जैसे जैसे मुझे लगेगा कि ऐड कर सकते हैं, I will share my view on Telegram, और होता है तो यूट्यूब में भी हम डिस्कस कर लेंगे। तो तब तक आप स्टॉक स्पेसिफिक रहो, कंफर्मेशन का बहुत वेट करो। ऐसा नहीं कि आज रैली आई तो आप आंख बंद करके आप बाय साइड हो जाओ, ऐसा नहीं है। बाय हम करना है बट एक परफेक्ट अपॉर्चुनिटी जब मिले तब छोटी छोटी डिप्स में आप बाय करो, छोटी छोटी क्वांटिटी में आप बाय करो एक अच्छी डिप्स में। और रिवर्सल अगर आता है ऐड करो, पैनिक मत हो यहाँ पे अगर थोड़ी सी भी वॉलेटिलिटी आती है, क्योंकि जैसे ही थोड़ी अप आएगा मार्केट में कुछ ना कुछ न्यूज़ वापस आने लग जाएगी जो कि पैनिक क्रिएट करेगी। बट ओवरऑल धीरे धीरे करके यहाँ पे अगर मार्केट सेटल होता है तो वापस आपको अपमूव आते हुए दिखेगी मार्केट में। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care, bye bye, stay safe.